Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि जो ऑनलाइन फॉर्म निकले हैं सैनिक स्कूल एंट्रेंस एग्ज़ाम के फॉर्मेशंस फॉर सेशन 2023, इसके लिए आप ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिल कर सकते हैं, पूरा प्रोसेस आपको मैं बताऊंगा। सो, उसके लिए आप एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर इस लिंक पर चले जाएंगे। इस लिंक पर जाने के बाद नीचे आप स्क्रॉल करेंगे और ये एडमिशन्स जो हैं आपके क्लास सिक्स एंड नाइन्थ के लिए हैं। तो नीचे आपको लिंक मिलेगा कैंडिडेट एक्टिविटी में A I S S E E two zero two three application form, इस पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने ये पैनल ओपन हो जाएगा। सो हमें न्यू रजिस्ट्रेशन करनी है तो आप यहाँ से न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर आपने साइन इन करना है एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के लिए या कंफर्मेशन फॉर्म डाउनलोड करने के लिए, यहाँ से एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड फिल करके आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। पासवर्ड और एप्लीकेशन नंबर की भी रिकवरी कर सकते हैं by using your email ID and phone number and also use security questions. तो फिलहाल हमें न्यू रजिस्ट्रेशन करनी है, आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे। इस लिंक पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इंस्ट्रक्शंस पेज आएगा जिसमें आपको यहाँ फीस वगैरह बताई जाएगी। जनरल ओबीसी की 650 है फॉर और एससी एंड एसटी के लिए 500 है। बाकी बताया गया पासवर्ड साइज़ जो भी आपका वो रहेगा, वो मैं आपको सारा प्रैक्टिकल स्टेप आगे बता दूंगा। चेक बॉक्स पे क्लिक करके ये जो आ रहा है आप क्लिक here to proceed पर क्लिक करेंगे। मैं यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी भी ओपन कर लेता हूँ because पर भी ओटीपी जाएगा और आपको फ़ोन पे भी ओटीपी आएगा। Then after आपको ये डिटेल्स फिल करनी होंगी जिसमें uh, सबसे पहले बच्चे के फादर का नाम आएगा, सॉरी uh, बच्चे का नाम आएगा, then father का नाम आएगा, uh, उसके बाद मदर्स नेम आएगा, डेट ऑफ बर्थ बच्चे की यहाँ पर आएगी। ये डिटेल्स आपने बड़े ही ध्यान से फिल करनी है, otherwise you are not able to edit any details. लेकिन इनका करेक्शन पैनल स्टार्ट होता है, आप उसमें भी करेक्शंस वगैरह कर सकते हैं। जेंडर आएगा बच्चे का, आइडेंटिफिकेशन टाइप में ये सारी चीज़ें आप ऐड कर सकते हैं। Any other government valid ID, आप यहाँ पर आधार कार्ड नंबर भी ऐड कर सकते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है कि आप आधार कार्ड नंबर इशू नहीं कर सकते, फिल नहीं कर सकते। और यहाँ पर एड्रेस आएगा आपका, तो हम यहाँ पर एड्रेस फिल कर देते हैं। ऑप्शनल ज़रूरी नहीं है, जो भी आपका प्रॉपर एड्रेस है। कंट्री तो चलिए फ़िलहाल हमारे इंडिया रहेगी, और मैं जिस राज्य से स्टेट से बिलोंग करता हूँ वो पंजाब है, सो मैं अपने पंजाब के अकॉर्डिंग डिटेल फिल कर रहा हूँ। लेकिन आप अपना जो भी आपकी सिटी है या स्टेट है उसके अकॉर्डिंग आप इसको फिल करेंगे। सो, मेरी डिस्ट्रिक्ट होशियारपुर है और यहाँ पर मैं अपना फिल कर देता हूँ pin code. Then after that email ID compulsory है, जिसको आप बड़े ही ध्यान से फिल करिएगा because इस पर आपको दोनों को वेरीफाई करना होगा, दोनों मीन टू से आपका phone number and your email ID. तो इसको हम फिल कर देते हैं और इसको आपने वेरीफाई भी करना है। नीचे देखिए वेरीफिकेशन के लिए बोल रहा है, तो हम इसको यहाँ पर अगेन फिल कर लेते हैं, डिटेल्स वगैरह फिल कर लेते हैं। नीचे फ़ोन नंबर आएगा तो आपने फ़ोन नंबर यहाँ पर वर्किंग वाला फिल करना है जो आपका वर्किंग में हो। सेम फ़ोन नंबर आपने नीचे री एंटर करना है, तो हम यहाँ पर री एंटर कर देते हैं।
नीचे स्क्रॉल करेंगे, अगर आपका परमानेंट और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो आप यहाँ चेक बॉक्स पे क्लिक कर देंगे। पासवर्ड आपको सेट करना होगा। पासवर्ड में आप कैपिटल, स्मॉल और करेक्टर्स का यूज़ करेंगे, स्पेशल सिंबल्स का यूज़ करेंगे, जैसे admin at the rate one two three. So ऐसे हम एक पासवर्ड सेट कर लेंगे, जैसे आपका नाम है Arun at the rate one two three. Security question choose करेंगे, तो जैसे मैंने स्कूल चूज़ किया और जो भी स्कूल का मेरा नाम है वो मैंने फिल फिल कर दिया। यहाँ पर आप कैप्चा दिया गया, सेम ऐसे ही कैप्चा फिल करेंगे इन कैपिटल्स। और बिफोर सबमिशन आप एक बार सारी डिटेल्स चेक कर लीजिए, अगर सब कुछ डन है नीचे जाके आप उसको सबमिट कर दीजिए। अगर कोई लैंड नंबर, लैंडलाइन नंबर देना चाहते हैं आप दे सकते हैं, फिलहाल हमने नहीं देना। डायरेक्टली सबमिशन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एडिट रजिस्ट्रेशन पेज आ जाएगा, जिसमें आपको सारी डिटेल एक बार देखनी पड़ेगी। अगर सब कुछ डन है, नेम, जेंडर, फादर्स नेम, आपका एड्रेस यहाँ पर हिंदी में भी लिखा गया वो आप चेक कर सकते हैं, मदर नेम सब कुछ सही है। ये फिल करके आप I agree पर क्लिक करके सबमिट एंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। अगर कोई एडिटिंग वगैरह करना चाहते हैं तो आप एडिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म अंडर एडिटिंग मोड आ जाएगा, तो आप उसमें डिटेल एडिट करके अगेन जब सबमिट करेंगे ये डिटेल आएगी। अगर सब कुछ डन है आप सबमिट एंड सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर येस कर दीजिए। जब आप येस पे करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ़ोन नंबर आ गया है, तो उस पर आपको ओटीपी आएगा। सो, मुझे ओटीपी रिसीव हो गया, इनका ओटीपी आ जाता है साथ के साथ। काफ़ी अच्छा ये एजेंसी है जिनके थ्रू ये फॉर्म वगैरह फिल करवाते हैं, ये एजेंसी पूरी करती है एनटीए। तो यहाँ से सबमिट कर दीजिए, इनके फॉर्म में कोई इश्यूज वगैरह नहीं आते, 99.9% तो नहीं आते, मैंने यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पर हमारा फर्स्ट रजिस्ट्रेशन हो गया, आपको एप्लीकेशन नंबर आ जाएगा, ये जो सामने है, नहीं आता तो आप इसको नोट भी कर सकते हैं, मेल आईडी पर भी आ जाएगा, टेक्स्ट भी आ जाएगा और यहाँ पर भी शो हो जाएगा। बाकी हमें फर्दर डिटेल फिल करनी है, यहाँ पर नीचे कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पर जाएंगे, यहाँ पर फिल करके ये सारी डिटेल हमें फिल करनी पड़ेगी। सबसे पहले पर्सनल डिटेल पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको जो फर्दर डिटेल्स पेंडिंग है, जैसे नेशनैलिटी होगी आपकी, डोमिसाइल आप कौन सी स्टेट के हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैं पंजाब का हूँ, अगर कोई अदर है स्टेट का तो उसके अकॉर्डिंग वो किसी में करता है उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। कैटेगरी जैसे बच्चे की जनरल है वो सिलेक्ट कर सकते हैं, सब कैटेगरी कंपलसरी नहीं है। इनकम लेवल कितना है उनका उसके अकॉर्डिंग फिल कर दीजिए। और वो कौन सा इनमें जॉब करते हैं, उनके जो फादर हैं कोस्ट गार्ड, असम राइफल्स या सोन, ये मैंने सेलेक्ट कर लिया अदर डिफेंस में है। आ, उसके बाद यहाँ पर whether sibling study in Sainik school, अगर कोई भाई बहन आपका स्कूल में जॉब पहले से स्टडी करता है उसके अकॉर्डिंग करेंगे। क्या आपने पहले जो from where did you come, ये आपने कहाँ से जाना, ये जो एग्ज़ाम के बारे में, तो यहाँ से फिलहाल फ्रेंड्स के बारे थ्रू जानते हैं मैक्सिमम बच्चे, otherwise you can also prefer other mode जो है सोशल मीडिया अकाउंट्स वगैरह जो भी हैं।
अगेन ये फिल करके आप यहाँ पर जो कैप्चा दिया गया है इसको फिल कर देंगे और इसको सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे, इसको यस कर देंगे। आप इन डिटेल को बाद में एडिट भी कर सकते हैं। उसके बाद आपका आधार कार्ड है तो यस कर दीजिए, नहीं है तो नो कर दीजिए। कंपलसरी नहीं है आधार कार्ड, अगर है तो यस, अदरवाइज नो। तो फिलहाल हमने वहाँ कर दिया था, कोई इश्यूज नहीं है। तो क्लास कौन सी में एडमिशन लेना है, नाइन्थ में लेना है। स्कूल आपने कौन से में पहले ये स्कूल वेयर एडमिशन सॉर्ट, यहाँ पर एडमिशन लेना चाहते हैं वो आप यहाँ पर स्कूल फिल कर दीजिए। हमने कपूरथला वाला चूज़ किया। आप कौन से मीडियम में देना चाहते हैं, इंग्लिश में। सेंटर आपका कहाँ लेना चाहते हैं, जैसे मैं होशियारपुर से हूँ तो मुझे सबसे क्लोज यहाँ पर पड़ेगा लुधियाना। सेकंड मेरी स्टेट जो है पंजाब की, दूसरा मुझे यहाँ पर क्लोज पड़ेगा अमृतसर। बाकी जो फर्दर है वैसे 101% आपका फर्स्ट जो आपने सेलेक्ट किया है प्रेफरेंस वही आएगा, अदरवाइज इनमें से नहीं आता तो आप उसके अकॉर्डिंग चेंजेस कर सकते हैं। फिलहाल फर्स्ट आएगा, अदरवाइज सेकंड आएगा। तो नॉर्मली ninety one ninety nine point nine cases में आपका फर्स्ट ही आता है। तो यहाँ पर अदर स्टेट के लिए भी आप सेंटर चूज कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कोई पर्सन है आर्मी का, अदर स्टेट में जॉब करता है तो उसके अकॉर्डिंग वहाँ का एड्रेस दे सकता है। ऐसा नहीं है कि आप अपनी ही उसका एरिया का एड्रेस दें। तो फादर गार्डियन ऑक्यूपेशन आपकी कौन सी है, तो आप इनमें से आए कोई तो ठीक है, नहीं तो आप अदर कर दीजिए। फादर गार्डियन क्वालिफिकेशन कितनी है उनकी, वो आप चूज़ कर लीजिए आपके फादर की। मदर की क्वालिफिकेशन या उनका फादर गार्डियन हो गया। यहाँ पर मदर क्या करती हैं आपकी, हाउस वाइफ है तो इसमें देखते हैं हाउस वाइफ है तो नहीं है, हाँ ये इंक्लूडिंग हाउस वाइफ। अदर है कोई गवर्नमेंट सर्विस करता है उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मदर की क्वालिफिकेशन क्या है आ, उसके अकॉर्डिंग आप फिल कर सकते हैं, जो भी है बड़े ही ध्यान से फिल करना है। तो उसके बाद आप यहाँ पर अगेन कैप्चा दिया गया है, ये कैप्चा आप फिल कर देंगे। तो ये कैप्चा फिल करने के बाद अगेन आप इसको सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। जब आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो you are not eligible on the basis of date of birth, read this brochure. Date of birth के अकॉर्डिंग यहाँ पर एलिजिबिलिटी नहीं बनती तो आप डेट ऑफ बर्थ चेंज कर लेते हैं हम पीछे। तो इसको एक बार सेव करते हैं, येस कर देते हैं। मुझे डेट ऑफ बर्थ वहाँ चेंज करनी पड़ेगी बैक। तो आप इसको ऐसा करते हैं, हम यहाँ से कॉन्टैक्ट डिटेल में जाते हैं या यहाँ से हम बैक जाते हैं और देखते हैं हमारी डिटेल में मॉडिफिकेशंस होती हैं। यहाँ से आप होम में जाएंगे, होम में जाने के बाद यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फॉर्म में जाएंगे। यहाँ पर डिटेल हमारी फ़िलहाल सेव हो गई है। हम इसको एडिट डेट ऑफ बर्थ देखते हैं कहाँ पर आ रहा है। देन यहाँ पर देखिए हमने क्लास गलत चूज़ कर दी थी तो हमने सिक्स चूज़ की, उसके अकॉर्डिंग जो डिटेल्स हमसे मांगी गई वो हमने फिल कर दी है। सेम एज उसके जैसा ही है। तो हमने यहाँ सेव एंड नेक्स्ट किया और यस कर दिया। देन आफ्टर that next यहाँ पर आ गया, बिकॉज आपकी एज के अकॉर्डिंग आपको क्लास प्रोवाइड होगी तो इसलिए हमारा वहाँ फिल नहीं होना था। क्लास हमने सिक्स फिल करनी थी, वहाँ नाइन्थ कर दी थी, तो उसको मैंने ठीक कर लिया। पास स्टेटस, आपका पास स्टेटस क्या है वो आपने सेलेक्ट करना है। तो इसमें यहाँ पर फिलहाल आगे देखते हैं, नॉट एप्लीकेबल है।
यहाँ फिर से कैप्चा आपको आएगा nine three L one five two capital में है, सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, यस कर देंगे। क्लास फिफ्थ की डिटेल्स वगैरह मांगी, उसके अकॉर्डिंग वो आपने करनी है। कैसे पहले आपने एग्जाम दिया है, यस या नो करना है, यस दिया है तो उसको आपको डिटेल देनी पड़ेगी। तो फिलहाल आपको नो ही रखें उसको। तो यहाँ पर आप आपका कोई भाई बहन जो परमानेंट स्टाफ मेंबर है सैनिक स्कूल में, ऐसा है कुछ नहीं है तो आप इसको रहने दें। कोई भी रिलेटिव वगैरह कोई सैनिक स्कूल में जॉब करता हो उसके अकॉर्डिंग है ये। तो लास्ट में ये कैप्चा आ रहा है जिसमें ये ज़ीरो है यहाँ पर, जो यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है, ओ नहीं है। J six J zero zero P zero, इसको आप सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिए, यस कर दीजिए। लास्ट में आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड होंगे। डॉक्यूमेंट्स क्या क्या अपलोड होगा वो देखते हैं। फोटो होगी, थंब इंप्रेशन होगा, सिग्नेचर होंगे, डोमिसाइल होगा, डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट होगा और क्लास फिफ्थ का जो आपका डीएमसी है वो अपलोड होगा। इनका साइज़ यहाँ पर बताया गया है कितना कितना होना चाहिए और ये सारी इमेज फॉर्मेट में होंगे। तो मैं इसको अपलोड कर लेता हूँ one by one. So friends, यहाँ पर हमने अपने सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिए हैं। एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है, आपका डोमिसाइल है, डेट ऑफ बर्थ है और जो आपका क्लास फिफ्थ का सर्टिफिकेट है ये आपके पीडीएफ होने चाहिए। साइज़ यहाँ पर दिया है this one to this one. लेकिन फोटो में प्रॉब्लम आ रही है। प्रॉब्लम क्या आ रही है, जब मैं यहाँ पर फोटो अपलोड कर रहा हूँ तो ये काफ़ी टाइम से प्रॉब्लम आ रही है। अगर आपसे ये प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं तो इसको आप 24 फोर आवर्स बाद ट्राई करिएगा, ये प्रॉब्लम आपकी सॉर्ट आउट हो जाएगी। सो अभी मैं आपके सामने सारा प्रोसेस किया तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम आ रही है कि आप इसको प्रॉपरली स्कैन करें, देन एज पर जो भी इनकी स्पेसिफिकेशन है देन उसके बाद अपलोड करें। फिलहाल ये सारा कुछ हमने कर लिया है, काफ़ी फॉर्म फिल मैंने किए हैं तो उसमें काफ़ी प्रॉब्लम आ रही थी ये, तो मैंने 24 फोर आवर्स से उसको लॉग आउट करके लॉग इन किया था तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। अगर आप भी ऐसा एरर फेस कर रहे हैं तो उसका वेट करिए, अगर फिर भी नहीं सॉल्व होता तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा। ये ओनली व्हाट्सअप कॉन्टैक्ट नंबर है, आप उस पर हमसे कॉल करके या मैसेज करके अपनी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। और ऐसी वीडियोस के लिए ज़रूर हमें ज्वाइन करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा for future updates. So thank you friends for watching this video and for your available time.